नमस्कार आज हम बात करेंगे लवंग के बारे में जिसे की आईरवेद में लव भी कहा गया है जी हाँ लवंग का एक जो नाम है लव भी है चली शुरू करने से पहले एक सवाल आपसे पूछते हैं यह बताइए कि लवंग गरम है कि थंडा तीन सेकन एक दो तीन ठीक है चल यलो वी जो इसका नाम है और यह किन-किन बिमारियों में यूस्फुल है कितना खाना चाहिए इससे खाने से क्या फायदे होंगे पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो में लवंग जिसे की आम बोल चल की भासा में लॉंग भी कहते हैं इसके बारे में ऐसे आया है अब यह इतना यूनिक कॉंबिनेशन होने के कारण तीशन गुण के कारण लगता है पर बाकी जो उसके गुण है वो उसे ठंडा बनाते हैं तो आज हमें पता चल गया लवंग का जो नेचर है या लॉंग जो होती है वो नेचर में ठंडी होती है शीत होती है इसका जो आयरविद में रस बोला है वो कटू प्रधान तिक्त बुला है कटू मतलब ये तीखा होगा और थोड़ा सा कड़वा होगा तो तीखा और कड़वा ये दो टेस्ट होने के कारण किस पर काम करेगा ये कफ और पित्ट पर सबसे अच्छा काम करेगा तीखा है तो कफ को कम करेगा और कड़वा है तो पित्ट को कम करेगा तो कफ प के रोग हैं वो कफ पित वाले ज्यादा तर बीमारियां देखने मिलती है जो लाइफस्टाइल रिटेड विमारियां होती है उनके बात कर रहा हूं तो लवंग का प्रयोग आज कल की जो बीमारियां होती उसमें बहुत यूसफुल होगा तीशनकुन होने की कारण क्या होगा या कभी-कभी जब बहुत जधा सिर्दर्द होता है इसी ज़र्दा जब कंडिर्शन बोलते हैं तर लवंग का तेल लगाना या लवंग की स्मेल लेना लवंग खाना यह सारी चीज़ें उनमें फायदेमन्त होती इसके अंदर तीशनकुन होने के खरण और फायदा है कि य उसमें भी इसमें आप लवन खाते हैं तो सबसे सिंपल बात कफर पित्र को कम करता है मतलब क्या करेगा अंदर जाके पाचन बढ़ाने में तो मदद जरूर करेगा तो यह पाचन बढ़ाने के साथ-स जा इस वाली पाणी m और खाना हजम नहीं होता सीने में जलन होती रहती है ऐसे लोग जो उनको लगता है गया रहे ऐसी डिटी तो केवल पित्त की बिमारी है और वो दूद पी लेते हैं कुछ ठंडा पी लेते हैं पर थोड़ी देर बाद उनको और जलन हो जाती है और उल्टी होने लग जाती है तो ऐसी बिमारी जिसमें की ऐसी डिटी में बहुत ज़दा पानी निकलता है एकदम खटा-खटा मुझसे पानी निकलने की प्रॉब्लम होती है ऐसे में यह क्या करेगा उस जो एक्ट्रा वाटर आ रहा है उसे सुखाने में मदद करेगा और पित्त की जो जलन है उसे कम कर करने में मदद करेगा तो लगूस निक दगुन होने के कारण ऐसी डिटी जैसी बिमारियों में यह बहुत यूसफुल रहेगा तीश निकुन होने के कारण यह सलाइवा के उपर बहुत अच्छा काम करता है जो आपकी लार है उसका सिक्रेशन बहुत अच्छे से बढ़ा की दवा रहेगी और एक बिमारी में यूसफुल होगी जिनको मुह से बहुत ज़्यादा दुरगंद आती है बद्बू आती है फॉल्स मेल आने की तकलीफ है इस तरह कि जो लोग प्रॉब्लम करते कि नहीं मुह में हमेशा एकदम बात करने कर सकते मुह धकना पड़ता है उसमें यूसफुल हैगा यह लीवर को एक्टिवेट करने का काम करती है यह प्रुतszy त्ते जकैसे करके शब्द बोला है अब लीवर को एक्टिवेट करती है तो उन सभी बिमारिएं जिसमें लीवर का फंक्षनन डाउन हुआ रहता है या फैटी लीवर जैसी जो बिमारि के लिए दिया जाता है जिससे कि वो पाचन अच्छे से होके जो पेन हो रहा है वो पेन कम हो जाए अरूची अगनिमान आदमान छड़ी उदर शुले से बहुत सारे शब्दाइं अरूची मतब जिनको खाने में मज़ा नहीं आता खाने में खाना सामने है पर इंट्रेस्ट नहीं आता खा रहें पर उसके अंदर टेस्ट नहीं आ रहा है तो अगनिमान जिनकी भूख डाउन है ऐसे सारी कंडिशन में आदमान जिनको खाने खाने के बाद बहुत ज़्यादा गैस होने लग जाती है ऐसे पेट में दर्द होने की तकलीफ होती है उसमें या ऐसी जिसको आईरवेद में शब्द आया है कि इतना ज्यादा खाना आजम नहीं इतना खटा-खटा हो रहा है कि बार-बार उल्टी जैसे लग रहा है या आपने देखा होगा कि जो लोग ट्रैवल करते हैं बस में जैसे लोगों को लॉंग दिया जाता है खाने को क्यों क्यों होने के कारण यह हारड को भी करता है हार्ड का जो बलट सर्कुलेशन है यहे मदद ऐ सकती है यह लगों के लिए यह बहुत अच्छा यूसफुल होगी चिन लोगों के आस-पास की फीरंग जैसी जो बीमारियां होती हैं उसमें जिसमें ग्र लाउंग डालकि आशुटी बनाई जाती है और वहां पे लेखं़ लगाने के लिए औरल खाने के लिए उस तरह गया उशेदी लाता बहुत अच्छा काम कर एक कि जो लोग ऐसे बोलते हैं हमकों स्वांस की तकलिफन अब बाहर मिल जाता है अगर लगों के लिए अच्छी होगी जिनको ? और पिठन और स्वांस की तकलик होती है जिनको कफ का बहुत ज़यादा जो है सीने में इकटा हुआ रहता है या कफ को ये क्या करेगा? च्छेदन भेदन करके कफ को बाहर निकालने में मदद करेगा और कफ के कारण जो दुरगंद आती है बद्बू आती है उन शारी चीज़ों में भी बहुत अच्छा इंपक्त करेगा कफ के कारण जिनको बहुत जदक खासी भी आरही है स्वांस लेने में तकलीफ हो रही है या हिचकी जैसी प्रॉब्लम हो रही है ऐसी सारी की सारी कंडीशनों में ये यूसफुल है वाजी करन स्थन्य जनन स्थन्य शोधक इस तरह के शब्द आये हैं क्योंकि ये जो शुक्रधातु है वहां तक जाती है उसको स्तंभ करने का उ तो कई बार ऐसे होता है कि फीडिंग कराते हैं बच्चे को पर ब्रेस्ट फीडिंग कराने के बाद भी बच्चा जो है वह दूद पी के उल्टी कर देता है या उसको ठीक से नरिश्मेंट होना चीव नहीं हो रहा है क्यों क्योंकि जो मां का मिल्क है उसके अंदर कुछ न पीएगा तो उसको भी नरिश्मेंट मिलेगा गर्बणियों को जो प्रेग्नेंसी में अगर वात की करन कई बार पेन में होता है तो उसमें लवंग और शहत के साथ चाटने के लिए देते हैं इसका एक एक्शन के ओपर भी बहुत अच्छा है यह जो किडनी है उसमें यू को फीवर आता है यह तिक तरस वाली है तो सबसे पहला तिक तरस वाली कडवी दवाईयां लेने बोली है तब यह वहां पर यूसफुल होगा और जब जो और देखेंगे तो उसमें मन अगनी एक बहुत इंपॉर्टन रोल आया है तो यह जो भी दोश है उनको पाचन करने हैं मदद करता ہے तो फीवर जैसी कंडीशन में भी फीवर आने जैसा लग रहा है तो फीवर आने से भी बचा और अगया है तो इसे ठीक करने में मदद करें वह तो लीख करने और बात करें तो यह सबसे अच्छा एक्षन कफ पर फिर और उसके बार सबसे exercise का वाद पे तो कफफित्ट की बिमारियों पे जादा अच्छन वाद पे भी काम करता है पर कफफ पित पे जप अच्छा आच्छन है और जो पूरिश होता है जो तीन तरह के मल है सुईद मॉत्र पूरिश उसमें से जो मल होता से ये शरीर से बाहर निकलती, मतलब इतना ज़्यादा action इसका शरीर पे है, इसे use करना होगा तो कैसे कर सकते हैं, तो जो long का powder होता है, वो 0.5 से 1.5 ग्राम के आसपास use किया जा सकता है, या फिर 3 से 4 जो long होता है, उसको कूट के शहद में मिलाके, इसे खाने के लिए कभी भी यूज कर सकते हैं, नाभी के जो नीचे की बिमारी है, तो खाने के पहले और नाभी के ऊपर की बिमारियां हैं, तो खाने के बाद इसका use किया जा सकता है, इसका तेल यूज कर रहे हैं, तो 3-6 ग्राम जो बतार्शा होता है, उसके अंदर डालके, इसे internally लेने के लिए दि लव इस नाम से भी आईरवेद में आया है, वैसे कई भी आउशदी के बहुत सारी नाम आईरवेद में बोले गए रहते हैं, तो यह था लवंग जो कि कफ पित्ते पे बहुत अच्छा काम करती है, और अगर आपको आज जो बताई हैं, ऐसे कुछ भी तकलीफ हो तो उसमे आप लवां का प्रियोग कर सकते हैं, आप ऐसे और कौन से अन्य आउशदियों के बारे में जानना चाहते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं, तब तके लिए स्वस्त रहें, मस्त रहें